ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आप के आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल यह राशिफल है छे फरबरी 2021 शनिवार का दिन है मागमा के कृष्ण पक्ष की नवमीत थी है अनुराधा नामक नक्षत रहेगा व्रश्चिक राशी में चंद्रमा बिद्धिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूरु दिशा में रहेंगे इसलिए पूरु दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित ह होगा यदि किसी कारण वस पूरु दिशा की यात्रा करना बहुत जादा वश्यक हो तो अद्रक खा करके यात्रा प्रारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह नो बजे से प्रारंब होकर के साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब मंगलिक य शुक्र ग्रह मकर राशी में शनी देव मकर राशी में राहु वरशब तथा केतु वरश्चिक राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश करक कन्या वरश्चिक धनो और मीन ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशारी रेने वाली है देनेन इनको अच्छा फायदा हो सकता है तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंततक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे द्रिष्टी से दिन उपलब्धी कारक है धनलाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में मसूर की डाल का दान किसे भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की अगर कहीं पूझी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बद्ध तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा आज कोई सपना साकार होने वाला है इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान के इंद्रित रखे विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिनाम हासिल होंगे और उपाई के रूप में भैगवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की धर्म और अध्यात्म के प्रति विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन दिनों से प्रतिक्षारत था यानि जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कर अलत फेमिया चल रही है तो वो किसी के बीच बचाओ से या मध्यस्ता से दूर हो जाएगी आपसी संबंध आपके पुना अच्छे हो जाएंगे उपाई के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वत्मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंगरासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा घर का माहुल पाजिटिव दूसरों की समस्या में न उल्चे तो ही बहतर रहेगा पड़ोसियों के साथ किसी बात को ले करके कहा सुनी या वहचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैदा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी ब अब हम बात करते हैं कन्याराशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है अब अपने अंदर अद्भूत उर्जा व आत्मेश्वास महसूस करेंगे तथा कारिक्षमता में इज़ाफा होगा अपने मन मताबिक का अलस्सी की वज़े से बंते-बंते कामों में रुकावट आ सकती है इसलिए लापरवाही न बरते सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफल भूमी का रहेगी आपके लिए बहतर सम्मान जनक इस्तितियां बनेगी घर में बच्चों की किलकारी संबर्दित कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी नय वाहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है प्रापर करते हैं वर्ष्चिक रासी की बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के सांथ संपर्कों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है भाग्या आपके लिए लाबदायक परिस्तियों का निर्मान करेगा घर की सुक्सुधाओं संबंदी कारियों में आपका समय व्यत दिन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आ चनुराशी की आज रोजमर्णा की दिन चरिया से हटकर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय विचित होगा किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किसी के मद्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिलाकर के समय खुश्णु को करेंगे तो आपका डेंड शुप्फलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका आश्मानी होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, धार्मिक वा अध्यात्मिक शेत्र में आपको फायदा होगा, आपका रुज्दान वहाँ पर जादा रहेगा आपको मांसिक वा शारीरी ग्रूप से स्वस्थ भी महसूस करेंगे कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसंद रहेगा कोई समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है अप भगिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्प राशी की आज आपको महत्वपूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्वपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाप के सांथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है अपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्रात्मिकता देना चाहिए आपको अबश्य ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का सांथ आपके लिए भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिनाम भी हासिल करेंगे दो परबार इस्तितियों में सुधार होगा धनलाब होगा परिवार में भागिशाली रंग आपका नीला होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यह अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्टन साधर धन्यवाद